पीके अलप संख्यक कल्यान मंत्री महसीन रजा ने ईद के पर्व की शुबकामनाई दी उन्होंने प्रदेश वासियों से अपील की कि कोरोना और लॉकडाउन की चलते लोग घरों में ही ईद का तेहार मनाएं इसी के साथ में सोशिल डिस्टेंसिंग का भी पालन किया चाहें और देश वासियों को ईद के हानक शुबकामनाई दिली मुबारक बाद इस पार की ईद हम सब घर पर ही रहकर बनाएंगे इद की नमाज भी घर पर अदा करेंगे और पुरे दुनिया के लिए दुआ करेंगे पुरे मुल्क के लिए हिदुस्तान के एक एक व्यक्ति के लिए दुआ करेंगे कि हमारा मुल्क फिर से वैसे ही वापस हमारे मुल्क की ईद हो जैसे हमेशा हुआ करती थी और हमारे कुछ परिवार हैं जो वाकई में जिनकी जीवी का रोज कमाने और खाने पर चलती है उन परिवारों की ईद कैसे हो इसके लिए ये ईद हम उनको समर्पित करेंगे इस बार की ईद हमारी ईद उन परिवारों को समर्पित है हम उन से खुशियां शेयर करना चाहते हैं उन परिवारों में खुशिया लाना चाहते हैं जो वाकई में इस करोना के दौरान दो महीने के लॉकडाउन में बहुत परिशान हुए